बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन और वेजिटेबल की मदद से एक सैलेड। सैलेड बनाने के लिए यहाँ पर मैंने चिकन ले लिया है, एक पाव के करीब छोटे टुकड़ों में काट लिया है, एक टेबल स्पून ऑलिव ऑयल, एक टेबल स्पून नींबू का रस और इसके बाद कुछ मसाले हैं, गार्लिक पाउडर एक one four teaspoon, one four teaspoon ginger powder, नमक वन फोर टी स्पून, काली मिर्च वन फोर टी स्पून, लाल मिर्च one four teaspoon, cumin powder one four teaspoon, कटी हुई लाल मिर्च वन फोर टी स्पून, हल्दी और ऑरिगेनो भी वन फोर टी स्पून जो है वो ले लेंगे और इन सबको चिकन के अंदर डाल देंगे। इसमें हम डालेंगे ऑलिव ऑयल वन टेबल स्पून जो लिया है और वन टेबल स्पून हम नींबू का रस डालकर इसको मिक्स करके रख देंगे और इसको तकरीबन 20 मिनट के लिए मैरिनेट होने के लिए रख देंगे। इसको रखने के बाद यहाँ पर मैंने एक बोल ले लिया है जिसमें हम डालेंगे कुछ सब्जियाँ। सबसे पहले ले रहे हैं आइसबर्ग, आइसबर्ग एक कप लिया है। उसके बाद जो है हम इसे सेब लिया है, एक सेब मीडियम साइज़ का था वो काट लिया है चकोर टुकड़ों में। यहाँ पर टमाटर ले लिए हैं दो दरमियाने और उसके बाद हमने एक कुकम्बर जो है वो लेकर उसको काट लिया है। प्याज दरमियाने साइज़ की एक अदद। उसके बाद यहाँ पर बेल पेपर है लाल रंग का और शिमला मिर्च ही हमने थोड़ा थोड़ा सा ले लिया है कलर के लिए। और इसमें भी जाएगा एक टेबल स्पून के करीब ऑलिव ऑयल और फिर इसके अंदर जाएगा एक टेबल स्पून के करीब हमारा नींबू का रस। काली मिर्च जो है वो हस्ब ज़ायका डालिए, नमक भी आप हस्ब ज़ायका डालिए और इनको मिक्स कर लेंगे। इसको मिक्स करने के बाद हम इसमें थोड़ा सा दो टेबल स्पून के करीब आ, हरा धनिया जो है वो हम शामिल कर देंगे और फिर इसको अच्छी तरह से मिक्स करके रख लेंगे। सब्ज़ियाँ आप अपनी मर्ज़ी से कुछ और भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक ग्रिलर ले लिया है जो हमने चिकन को मसाला लगा के रखा था वो हम इसमें ग्रिल करेंगे। ऑलिव ऑयल लिया तकरीबन वन टेबल स्पून के करीब हमने इसके अंदर डाल के फैला लिया हुआ है और इसमें एक एक करके सारी बोटियाँ जो हैं हम चिकन की डाल देंगे और उन्हें हम ग्रिल कर देंगे। अगर ग्रिलर नहीं है तो हम फ्राई पैन में भी इनको पका सकते हैं, बस थोड़ा सा इसका पैंदा मोटा होना चाहिए। दोनों तरफ से मीडियम फ्लेम पर हम इसको अच्छी तरह से ग्रिल करेंगे क्योंकि काफ़ी जूसी बनेगा, आ, क्योंकि इसमें जो मसाले यूज़ हुए हैं उसकी मदद से ये काफ़ी जूसी हो जाएगा। आ, अच्छी तरह से हम इनको बोटियों को दोनों तरफ से पकाना है, कच्ची ना रह जाए। मैरिनेट आप अगर ज़्यादा देर के लिए करेंगे तब भी और भी अच्छा इनका जायका आएगा, लेकिन मैंने इसको ट्वेंटी मिनट्स के लिए ही मैरिनेट किया है। ओके, अब जो हमारी सारी बोटियाँ वो अच्छी तरह से गल चुकी हुई हैं। अब हम एक डिश आउट कर लेंगे इसको। डिश ली है हमने, उसके अंदर हम अपनी जो सब्जियों का हमने बनाया था मिक्सचर वो डालेंगे सबसे पहले। वो डालने के बाद जो हमने अपने ये चिकन की बोटियाँ जो थी ग्रिल की थी वो डाल देंगे और इसको सजाने के लिए थोड़ा सा हम ले रहे हैं हरा धनिया। हरा धनिया डाल के इसको सजा लेंगे और इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।